बनाने जा रही हूँ बची हुई रोटी की खिचड़ी। कुछ रोटी जब जो बच जाती है उन्हें काट कर सुखा दें। अब एक आलू को काट लें, एक टमाटर काट लें, थोड़ी सी बड़ी मंगोड़ी को भी तोड़ के रख लें। अब एक पैन में दो चम्मच घी डालें और उसमें हींग जीरा डालकर कटा हुआ आलू डालकर हिलाएँ और उसे ढक कर धीमी आंच पर दो मिनट पकाएँ। थोड़ी देर में चेक करें, आलू पक जाने पर उसमें तोड़ी हुई बड़ी डालकर उसे भी थोड़ा सा सेक लें। अब इसमें कटी हुई अदरक और हरी मिर्ची डालकर इसे भी सौते कर लें। इसमें मसाले, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालकर स्वाद अनुसार नमक डालें और इसमें करीब दो ग्लास पानी डाल दें। आंच तेज करें, पानी का उबाल ले लें। उबाल आने पर इसमें तीन रोटी के मैंने टुकड़े कर रखे हैं, वो डाल दें और इसमें अब थोड़ा सा गरम मसाला डाल दें और इसे इसमें टमाटर और उबले मटर डालकर इसे ढक कर करीब चार मिनट तक पकाएँ। इसका पानी सूख जाएगा। अब इसमें स्वाद अनुसार नींबू का रस डालें। तैयार है सूखी रोटी की खिचड़ी। धनिया पत्ती से गार्निश करें, खाएँ और खिलाएँ।